नमस्कार मित्रों, desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कक्षा 10 की फर्स्ट फ्लाइट के दसवें अध्याय का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है The Sermon At Benares. ये फर्स्ट फ्लाइट का लास्ट चैप्टर है जो आपको पढ़ना है। इसके बाद आपका फर्स्ट फ्लाइट कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए, क्या कहते हैं कि द सरमन, सरमन का मतलब होता है उपदेश। एट बनारस, बनारस मतलब आप जानते हैं एक सिटी है। तो देखिए, जो गौतम बुद्ध थे उन्होंने बनारस में अपना पहला उपदेश दिया था और वही इस अध्याय का नाम है कि बनारस का उपदेश। ठीक है, तो चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर ख़त्म होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है, यानी आज के बाद आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो चलिए डायरेक्ट अपने चैप्टर पर चलते हैं। यहाँ पे अबाउट द लेसन है, अबाउट द ऑथर आपकी लेखिका है Betty Renshaw. About the lesson मैं आपको बता दूं कि इसमें ऐसी कोई लाइन ऐसी नहीं लिखी है जो आपके चैप्टर में ना दी गई हो, तो मैं डायरेक्ट चैप्टर को पढ़ाता हूं, बाद में इसे आप अपने आप देखेंगे, आपको आ जाएगा। सीधी सी बात यहाँ पर लिखी है कि Buddha preached his first sermon at the city of Banaras, कि भाई बुद्धा ने अपना पहला उपदेश बनारस में दिया था। ये सारी लाइनें आपको आगे मिल जाएंगी, इसलिए मैं डायरेक्ट अपने चैप्टर पर चल रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ से हमारी कहानी स्टार्ट है कि गौतम बुद्ध गौतम बुद्ध इनका जीवन काल पाँच सौ तिरसठ बीसी से चार सौ तिरासी बीसी तक रहा है। ठीक है, 563 बीसी टू 483 बीसी। ठीक है, तो गौतम बुद्ध यानी उनका जीवन काल यहाँ पे लिखा है कि पाँच सौ तिरसठ बीसी से चार सौ तिरासी बीसी तक। ठीक है, तो गौतम बुद्ध बिगन लाइफ, गौतम बुद्ध ने अपना जीवन शुरू किया था एज ए प्रिंस, एक प्रिंस के रूप में, एक राजकुमार के रूप में। नेम्ड, और उनका नाम था सिद्धार्थ गौतम। और बचपन में उनका नाम क्या था? सिद्धार्थ गौतम। ठीक है, उनका नाम सिद्धार्थ गौतम था। तो गौतम बुद्ध ने अपना जीवन एक राजकुमार के रूप में शुरू किया था और उनका नाम सिद्धार्थ गौतम था इन नॉर्थन इंडिया, उत्तर भारत में। ठीक है, तो गौतम बुद्ध ने अपना जीवन उत्तर भारत में एक राजकुमार के रूप में शुरू किया था और उनका नाम सिद्धार्थ गौतम था। क्लियर है यहाँ तक? तो एट ट्वेल्व, बारह साल की उम्र में ही वाज सेंट अवे, उन्हें भेज दिया गया फॉर स्कूलिंग, पढ़ने के लिए। तो बारह साल की आयु में उन्हें पढ़ने के लिए भेज दिया गया in the Hindu sacred scriptures, Hindu पवित्र ग्रंथ, हिंदू पवित्र ग्रंथों का अध्ययन करने के लिए उन्हें 12 वर्ष की आयु में भेजा गया। एंड फोर, आगे देखिए, एंड फोर और चार ईयर्स, और चार साल बाद, लेटर मतलब बाद, और चार साल बाद ही वहाँ रिटर्न लौटे होम घर, टू मैरी अ प्रिंसेस, एक राजकुमारी से विवाह करने के लिए। और चार साल बाद वो एक राजकुमारी से विवाह करने के लिए घर लौटे। दे हैड अ सन, उनका एक बेटा हुआ। And lived for ten years, और उन्होंने दस वर्ष तक जीवन यापन किया एज बिफिटेड रॉयल्टी, राजसी ढंग से। और उन्होंने दस वर्ष तक अपना जीवन यापन राजसी ढंग से किया, ठीक है, क्योंकि वो राजकुमार थे भाई। At about the age of twenty five, पच्चीस वर्ष की उम्र में द प्रिंस, ये राजकुमार, हेयर फोर्थ सील्डेड, यानी 25 वर्ष की उम्र तक इस राजकुमार को हेयर फोर्थ सील्डेड बचा कर रखा गया था, सुरक्षित रखा गया था, from the suffering of the world, संसार के सफरिंग कष्टों से या दुखों से। तो 25 साल की आयु तक इस राजकुमार को यानी गौतम बुद्ध को संसार के कष्टों से बचा कर रखा गया था, क्योंकि भाई वो राजकुमार थे, उनके पास सब कुछ रहा होगा। वाइल आउट हंटिंग चांस, और एक बार वो हंटिंग पर गए, शिकार पर गए, चांस अपॉन अ सिक और सिक मैन, जब वो एक बार शिकार पर गए तो chance upon a sick man, तो उन्होंने एक सिक बीमार मैन व्यक्ति, एक बीमार व्यक्ति को देखा। तो जब वो एक बार शिकार पर गए तो उन्होंने एक बीमार व्यक्ति को देखा। Then an aged man, then और उसके बाद एन एज्ड मैन एक बूढ़े व्यक्ति को देखा। Then अ फ्यूनरल प्रोसेशन, और एक अंतिम क्रिया का प्रोसेशन देखा, अर्थात एक अंतिम संस्कार की घटना देखी। भाई किसी की मृत्यु हो रही होगी, उसका अंतिम संस्कार हो रहा होगा, तो एक अंतिम संस्कार की घटना देखी। एंड फाइनली, और अंत में अ मोंक, उन्होंने एक साधु को देखा, बेगिंग जो भीख मांग रहा था, फॉर अम मतलब जो भीख मांग रहा था, और अंत में उन्होंने एक भीख मांगते हुए साधु को देखा। क्लियर यहाँ तक? दीज साइट्स, इन दृश्यों ने सो मूव्ड हिम, उन्हें हिला कर रख दिया या उन्हें झकझोर दिया, या फिर आप इसे ऐसे कह सकते हैं कि इन दृश्यों ने उनको प्रभावित किया, कुछ भी कह सकते हैं। This sight so moved him, इन दृश्यों ने उनको प्रभावित किया, दैट मतलब इतना प्रभावित हुए दैट कि ही एट वंस, उन्होंने तुरंत ही वेंट आउट, वो निकल गए इनटू द वर्ल्ड, इस संसार में, टू सीक जानने के लिए, एनलाइटनमेंट कंसर्निंग द सैरोस, उन दुखों का कारण जानने के लिए, ही हैड विटनेस, जिनको उन्होंने देखा था। यानी इस दृश्य ने उनको इतना प्रभावित किया, दैट मतलब कि वह तुरंत ही ही एट वंस वह तुरंत ही went out into the world वो इस संसार के भ्रमण पर निकल गए टू सीक इनलाइटमेंट कंसर्निंग कारण जानने के लिए the sorrow दुखों का कारण जानने के लिए ही हैड विटनेस जिनको उन्होंने देखा था। अर्थात जो दुख उन्होंने देखे थे कि भाई बीमार है व्यक्ति, एक व्यक्ति बूढ़ा है, एक व्यक्ति का अंतिम संस्कार हो रहा है, एक भिक्षुक भिक्षा मांग रहा है, ये सारे दृश्य जब उन्होंने देखे तो इन सब दृश्यों ने उनको झकझोर दिया, प्रभावित कर दिया और वो तुरंत संसार के भ्रमण पर निकले ताकि वो इन दुखों का कारण जान सके। That sorrow he had witness जिन दुखों को उन्होंने विटनेस मतलब देखा था। क्लियर है यहाँ तक? He wandered for seven years वो सात वर्ष तक भ्रमण करते रहे। एंड फाइनली और अंततः सैट डाउन वो बैठ गए अंडर अ पीपल ट्री एक पीपल के पेड़ के नीचे। वो सात वर्षों तक भ्रमण करते रहे और अंत में एक पीपल पीपल के पेड़ के नीचे बैठ गए। वेयर ही वो जहाँ जहाँ पर उन्होंने शपथ ली टू स्टे कि वो वहीं पर बैठे रहेंगे अंटिल एनलाइटमेंट केम जब तक कि उनको एनलाइटमेंट प्राप्त नहीं हो जाता, आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त नहीं हो जाता। और वहाँ पर उन्होंने शपथ ली कि वो वहाँ पर तब तक बैठे रहेंगे जब तक कि उनको आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त नहीं हो जाता। Enlightened after seven days आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने के सात दिन बाद, आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने के सात दिन बाद ही रे ही रीनेम्ड द ट्री उन्होंने पेड़ का नाम रखा द बोधि ट्री बोधि वृक्ष। आ, मतलब यहाँ पे कह रहे हैं कि आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने के सात दिन बाद उन्होंने उस पेड़ का नाम बदलकर बोधि वृक्ष रखा, ट्री ऑफ विजडम, जिसका मतलब था ज्ञान का पेड़। एंड बिगन टू टीच और पढ़ाना शुरू किया, एंड टू शेयर और बताना शुरू किया his new understandings अपने विचारों को, और उन्होंने अपने विचारों को लोगों को बताना शुरू किया। ठीक है, यहाँ पे इस पूरी लाइन का मतलब है and began to teach and to share his new understandings, और उन्होंने अपने विचारों को लोगों को बताना शुरू किया। At that point he became known as Buddha. At that point और इसके बाद ही बिकेम नोन उन्हें जाना जाने लगा एज बुद्धा, बुद्ध नाम से, और इसके बाद उन्हें बुद्ध के नाम से जाना जाने लगा। द अवेकेंड, अवेकेंड, देखिए अवेक, देखिए कैमरा में देख के पढ़ना पड़ता है तो कुछ सेंटेंसेस गड़बड़ा जाते हैं, लेकिन ध्यान दिया करिए कि द अवेकेंड, अवेक मतलब होता है जागा हुआ, ठीक है, तो जिसका मतलब था, बुद्धा का क्या मतलब है आपके अवेकेंड मतलब जागा हुआ, और द इनलाइटेंड, इनलाइटेंड मतलब यहाँ पे ज्ञानी होता है, जिसका मतलब होता है जागा हुआ अथवा ज्ञानी। ठीक है, तो इसके बाद उन्हें बुद्ध के नाम से जाना जाने लगा और बुद्ध का मतलब होता है जागा हुआ अथवा ज्ञानी। The Buddha preached his first sermon, Buddha ने अपना पहला उपदेश दिया at the city of Banaras, Banaras शहर में। और बुद्धा ने अपना पहला उपदेश बनारस शहर में दिया। Most holy of the dipping place of river Ganga, और ये रिवर गंगा, गंगा नदी के किनारे, most holy of the dipping place, यह गंगा नदी के किनारे बसा एक पवित्र स्थान है। होली मतलब पवित्र, डिपिंग प्लेस मतलब एक पवित्र स्थान है। यह गंगा नदी के किनारे पर बसा एक पवित्र स्थान है। ठीक है, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि मोस्ट मतलब होता है सबसे ज़्यादा, होली मतलब पवित्र, तो ये सबसे पवित्र ऑफ द डिपिंग प्लेस स्थान है, ये सबसे पवित्र स्थान है on the river Ganga, Ganga नदी के किनारे। ठीक है, तो जैसा आपको ठीक लगे आप कह सकते हैं। दैट सरमन, और यह उपदेश has been preserved and is given here. The sir that sermon, और वो उपदेश हैज़ बीन प्रीसर्व्ड, यहाँ पे आप कह सकते हैं कि वो उपदेश आज भी सुरक्षित है, मतलब ऐसा उपदेश सुरक्षित है। आप ज़्यादा लंबा न खींचिए, आप सीधा इतना कहिए कि वो उपदेश आज भी सुरक्षित है एंड इज़ गिवन हेयर, और उसे यहाँ पर दिया गया था। ठीक है, तो उस उपदेश को यहीं पर बुद्धा ने दिया था और वो उपदेश आज भी सुरक्षित है। इट रिफ्लेक्ट, यह प्रतिबिंबित करता है, रिफ्लेक्ट मतलब रिफ्लेक्शन, प्रतिबिंब, ये प्रतिबिंबित करता है द बुद्धास विजडम, बुद्ध की यानी गौतम बुद्ध की बुद्धिमत्ता को, समझदारी को, ज्ञान को। ठीक है, तो it reflects the Buddha's wisdom, यह बुद्ध की समझदारी को प्रतिबिंबित करता है। About the one incredible kind of suffering, incredible मतलब अनसुलझे या अनसमझे, सफरिंग मतलब दुख, तो अनसमझे दुख के बारे में, अनसमझे दुख के बारे में यह बुद्ध की समझदारी को प्रतिबिंबित करता है या प्रदर्शित करता है। ठीक है, यानी दुख, ऐसा दुख जिसे समझा ना जा सके, ऐसे दुख के बारे में वो बुद्ध की समझदारी को प्रदर्शित करता है या प्रतिबिंबित करता है।
कीजा गौतमी, देखिए आगे मैं थोड़ा सा इसे ऊपर करता हूँ ताकि हमारी इमेजेस भी सेटअप हो जाए हमारी। तो कहते हैं Kisa Gotami had an only son. देखिए चैप्टर को ध्यान से समझिएगा, एक कहानी है, बहुत ज़्यादा इजी है और पूरा उद्देश्य है कि ये चैप्टर आपके लिए धुआं हो जाए, ठीक है। तो चलिए कहते हैं कीजा गौतमी, कीजा गौतमी नाम है उसका, कीजा, ठीक है, लीजा आपने सुना होगा, वैसे कीजा। तो Kisa Gautami, Kisa Gautami had an only son का एक पुत्र था। कीजा गौतमी का केवल एक पुत्र था एंड ही डाइड, और वो मर गया। इन हर ग्रीफ, और दुख के कारण, she carried her the dead child, वो कैरी करने लगी, लेकर घूमने लगी द डेड चाइल्ड, मृत बच्चे को, टू ऑल हर नेबर्स, अपने सभी पड़ोसियों के पास। और दुख के कारण वह अपने मरे हुए बच्चे को अपने सभी पड़ोसियों के पास ले गई। आस्किंग देम, और उनसे पूछा, फॉर मेडिसिन, और उनसे दवाई मांगी, और उन सभी से उसने दवा मांगी। एंड द पीपल सेड, और लोगों ने कहा, she had lost her sense, कि वो पागल हो गई है या फिर उसने अपना आपा खो दिया है। द बॉय इज डेड, बच्चा तो मर चुका है। एट लेंथ, अंत में, Kisa Gautami met an man, Kisa Gautami एक पुरुष से मिली, हु रिप्लाइड, जिसने उत्तर दिया, टू हर रिक्वेस्ट, उसकी प्रार्थना का। और अंत में कीजा गौतमी एक ऐसे व्यक्ति से मिली जिसने उसकी प्रार्थना का उत्तर दिया। I can not give the medicine for thy child, thy मतलब योर चाइल्ड, ठीक है, तो तुम्हारे बच्चे के लिए I can not give the medicine, मैं दवा नहीं दे सकता, तुम्हारे बच्चे के लिए मैं दवा नहीं दे सकता। But I know a physician, लेकिन मैं एक डॉक्टर को जानता हूँ, हू कैन, जो दवा दे सकता है, लेकिन मैं एक डॉक्टर को जानता हूँ जो दवा दे सकता है। एंड द गर्ल सैड, उस लड़की ने कहा, और उस लड़की ने कहा, प्रे टेल मी, कृपया करके मुझे बताइए सर, महोदय, सर कृपया करके मुझे बताइए, who it is, who is it, वो कौन है। एंड द मैन रिप्लाइड, और उस व्यक्ति ने उत्तर दिया, गो टू शाक्य मुनि, शाक्य मुनि के पास जाओ, द बुद्धा, यानी शाक्य मुनि बुद्धा के पास जाओ। Kisa Gautami repaired to the Buddha and cried, Kisa Gautami repaired to the Buddha, Kisa Gautami Buddha के पास गई एंड क्राइड, और चिल्लाई, लॉर्ड, ईश्वर एंड मास्टर, और मास्टर, गुरु, स्वामी, कुछ भी कह सकते हैं। तो ईश्वर और स्वामी, गिव मी द मेडिसिन, मुझे दवा दे दीजिए, that will cure my boy, जो मेरे बच्चे को क्योर कर दे, ठीक कर दे।
The Buddha answered, Buddha ने उत्तर दिया, I want a handful of mustard seed, मुझे एक मुट्ठी सरसों के बीज चाहिए, मुझे एक मुट्ठी सरसों के बीज चाहिए। And when the girl in her joy promise to procure it, and when और जब the girl उस महिला ने या उस लड़की ने इन हर जॉय खुशी से प्रॉमिस्ड वादा किया टू प्रोक्योर it इसे देने का, और जब लड़की ने बहुत खुशी के साथ इसे लाने का वादा किया, बुद्धा एडेड, बुद्ध ने कहा, द मस्टर्ड सीड वो सरसों के बीज must be taken from a house एक ऐसे घर से लाना वेयर जहाँ पर no one has lost child जहाँ पर किसी ने बच्चे को ना खोया हो, हस्बैंड पति को ना खोया हो, पेरेंट्स माता पिता को ना खोया हो, और फ्रेंड या मित्रों को ना खो ना खोया हो, मतलब मृत्यु ना हुई हो किसी की। उन सरसों के बीजों को किसी ऐसे घर से लाना जिसके घर में किसी बच्चे की मृत्यु ना हुई हो, पति की मृत्यु ना हुई हो, माता पिता की मृत्यु ना हुई हो, या किसी दोस्त की मृत्यु ना हुई हो, अर्थात कोई भी मरा ना हो जिस घर में, उसी घर से लाना। पुअर कीजा गौतमी, बेचारी Kisa Gotami now went from house to house, घर घर गई। बेचारी कीजा गौतमी घर घर गई। And the people pitied her, और लोगों को उस पर पिट आ गया, दया आ गई, और लोगों को उस पर दया आ गई। एंड सैड, और उन्होंने उससे कहा, here is mustard seed, mustard seed, ये सरसों के बीज हैं, टेक it, इन्हें ले लो। यानी लोगों ने उसे सरसों के बीज दे दिए। But when he when she asked, लेकिन जब उसने पूछा, did a सन, क्या कोई बेटा और डॉटर या बेटी, अ फादर पिता और मदर या माता, डाई इन your family, तुम्हारे घर में मर चुके हैं, क्या तुम्हारे घर में कोई बेटा बेटी माता पिता मर चुके हैं? दे आंसर्ड हर, तो उन्होंने उत्तर दिया, एलास, बड़े दुख की बात है, द लिविंग आर फ्यू, जीवित तो बहुत कम है, but the dead are many, लेकिन मरे हुओं की संख्या बहुत है। अर्थात भाई परिवार में दो चार छः आठ इतने ही लोग जीवित होंगे ना, लेकिन दादा परदादा परदादा के दादा, माता जी माता जी की मतलब दादी जी, बहुत सारे लोग, बहुत सारे लो, सारे लोग मर चुके हैं ना। तो कहते हैं कि भाई जीवित लोगों की संख्या कम है, लेकिन जो मरे हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा है। Do not remind us our deepest grief, do not remind us, हमें याद मत दिलाओ, ऑफ our deepest grief, हमारे दुख, हमारे गहरे दुख की याद हमें मत दिलाओ। And there was no house, और कोई घर ऐसा नहीं था, but some beloved one had died in it, जिसमें किसी अपने की मृत्यु ना हुई हो, और उसे कोई ऐसा घर नहीं मिला जिसमें किसी अपने की मृत्यु ना हुई हो।
Kija Gotami became very weary and hopeless. Kija Gotami became very weary मतलब बिकेम वेरी थक गई एंड होपलेस और निराश हो गई। कीजा गौतमी थक गई और निराश हो गई एंड सैट डाउन और वो बैठ गई एट the way side एक रोड के, एक सड़क के किनारे, watching the lights of the city और शहर के लाइट को यानी प्रकाश को देखने लगी और शहर के या सिटी के प्रकाश को देखने लगी। रोशनी भी कह सकते हैं, ठीक है, यानी लाइट, प्रकाश, जो बल्ब होता है उसकी लाइट, बल्ब जलता है बुझता है, जलता है बुझता है, वो। एज दे फ्लिकर्ड अप, वो रोशनी जो थी ना वो फ्लिकर कर रही थी, जलती बुझती थी। एंड वर एक्सटिंग्विश्ड अगेन, मतलब वो रोशनी बार बार जल रही थी और बार बार बुझ रही थी, ठीक है। तो जलना और बुझना, ठीक है, वो रोशनी जो शहर की रोशनी थी वो बार बार जल रही थी और बुझ रही थी। एट लास्ट और अंत में the darkness of the night, रात्र के अंधकार ने रिगेन्ड एवरीवेयर, चारों ओर अपना साम्राज्य कर लिया, अर्थात अंत में रात का अंधेरा चारों ओर फैल गया। भाई सब लोग जब सोने चले गए तो उन्होंने अपने अपने घर के बल्ब बंद कर दिए, तो एक एक करके जो प्रकाश जल बुझ रहा था वो सब का सब एक बार में बंद हो गया। तो अब जहाँ देखो पूरा अंधेरा ही अंधेरा था, सब लोग सो गए। तो अंत में रात्र के अंधकार ने चारों ओर अपना साम्राज्य फैला लिया। And she considered the fate of man, and she और वहाँ considered the fate of man, fate मतलब भाग्य, ऑफ मैन मतलब मतलब पुरुष, व्यक्ति, इंसान, और वो इंसानों के भाग्य के बारे में चिंता करने लगी, सोचने लगी, विचार करने लगी। और उसने व्यक्तियों के भाग्य के बारे में विचार करना शुरू किया। दैट की देयर लाइफ्स की लोगों का जीवन flicker up and are extinguished again. देखिए फ्लिकर्ड अप, लोगों का जो जीवन है ना वो भी फ्लिकर अप करता रहता है, जलता बुझता रहता है। आर एक्सटिंग्विश्ड अगेन, एक्सटिंग्विश मतलब जलाना कह सकते हैं यहाँ पे, बुझाना, सॉरी मैंने जलाना बोल दिया थोड़ा सा, लेकिन एक्सटिंग्विश मतलब होता है बुझाना। तो लोगों का जो जीवन होता है ना वो भी जलता बुझता रहता है। फ्लिकर मतलब जलना बुझना और एक्सटिंग्विश मतलब बुझ जाना, ठीक है। तो उसने लोगों के भाग्य के या किस्मत के बारे में सोचना शुरू किया दैट, और उसने सोचा दैट कि देयर लाइफ्स की उनका जीवन भी, लोगों का जीवन भी फ्लिकर अप, जलता बुझता रहता है, एंड आर एक्सटिंग्विश्ड अगेन, और अंत में बुझ जाता है। अर्थात यहाँ पे सीधा सीधा इतना कहेंगे कि उसने लोगों के भाग्य के बारे में विचार किया और सोचा कि लोगों का जीवन भी जलता है और फिर बुझ जाता है। जलता है अर्थात जीवित रहते हैं, बुझने का मतलब मर जाते हैं, सभी लोग मर जाते हैं, ठीक है।
And she thought of to herself, देखिए यहाँ पे एक लाइन है नीचे, आप इसको देख लीजिए कि उसने व्यक्तियों के भाग्य के बारे में विचार किया कि उनके जीवन चमकते हैं अर्थात जलते हैं, और अब उसने अपने आप में सोचा, मतलब ये लाइन तो बात की हो गई, लेकिन ये लाइन है, ठीक है, यहाँ तक कि उनके जीवन चमकते हैं, ये their life flicker up, उनके जीवन भी चमकते हैं, जलते बुझते रहते हैं, एंड आर एक्सटिंग्विश्ड अगेन, और फिर वो बुझ जाते हैं, ठीक है, ये लाइन है। सीधा सीधा यहाँ पे नहीं लिखा है, बट आप इसको सीधा सीधा समझिए। And she thought to herself, और उसने खुद में सोचा, थॉट सोचा, टू हर सेल्फ अपने आप में, और उसने सोचा how selfish am आई, कि मैं कितनी स्वार्थी हूँ, इन माई ग्रीफ यानी अपने दुख में, कि मैं अपने दुख में कितनी स्वार्थी हो गई। Death is common to all, मृत्यु तो सबको आनी है, मृत्यु तो सबके लिए समान है, अर्थात एक दिन सबको मरना है। एट फिर भी in this valley of desolation, valley मतलब घाटी, ऑफ डिसोलेशन यानी निराशा की इस घाटी में, एट फिर भी in this valley of desolation, निराशा, डिसोलेशन मतलब निराशा, ऑफ वैली, वैली मतलब घाटी, आपने पढ़ा होगा लेंचो में कि वैली थी ना, वैली मतलब घाटी, तो निराशा की इस घाटी में देयर इज अ पाथ, एक रास्ता है। पहले इसको छोटा कर लीजिए, ठीक है, यहाँ से yet in this valley of desolation, इसका मतलब है निराशा की इस घाटी में देयर इज अ पाथ, एक रास्ता है, that leads him to immortality, जो इंसान को अमरता की तरफ ले जाता है, अर्थात जो इंसान को अमर बना देता है। Who has surrendered all selfishness, जो अपना स्वार्थ त्याग देते हैं, सेल्फिशनेस मतलब स्वार्थ, अपना मतलब त्याग देते हैं, उनको वो क्या करता है, अमरता की तरफ ले जाता है, ठीक है। तो इसको पूरा ऐसे कहना है कि वो लोग जो अपना स्वार्थ त्याग देते हैं उनको इस निराशा की घाटी में एक रास्ता है जो अमरता की तरफ ले जाता है। द बुद्धा सैड, बुद्ध ने कहा, the life of mortals, mortals मतलब नश्वर, जैसे हम लोग हैं, हम नश्वर हैं, एक दिन मर जाना है हमको। तो द बुद्धा सैड, बुद्ध ने कहा, द लाइफ ऑफ मॉर्टल्स, नश्वर का जीवन, इन दिस वर्ल्ड, इस संसार में, is troubled and brief and combined with pain. The mortals in this world, इस संसार में जो नश्वर लोग हैं, इज ट्रबल्ड, उनका जीवन ट्रबल्ड, कठिनाइयों से भरा है, एंड ब्रीफ, दुख से भरा है, एंड कंबाइंड विथ पेन, और कष्ट से भरा है। यानी जो इस संसार में नश्वर लोग हैं उनका जीवन दुख से भरा हुआ है, कष्टों से भरा हुआ है और पीड़ा से भरा हुआ है। For there is not any means by which those that have been born can avoid dying. For क्योंकि there is not any means, कोई भी रास्ता नहीं है, बाय विच दोज, जिससे वो लोग, दैट हैव बीन बर्न, जिनका जन्म हुआ है, कैन अवॉइड डाइंग, मृत्यु से बच सकें।
यानी कोई भी ऐसा रास्ता नहीं है जिससे वो लोग जिनका जन्म हुआ है वो मृत्यु से बच सकें, अर्थात जो पैदा हुआ है उसको एक दिन मरना है। आफ्टर रीचिंग ओल्ड एज, जब व्यक्ति बूढ़ा हो जाता है, देयर इज डेथ, तो उसकी मृत्यु हो जाती है। Of such a nature are living being, और ये नेचर है, ये एक प्राकृतिक गुण है लिविंग बीइंग, जीवित लोगों का, और ये जीवित लोगों का एक प्राकृतिक गुण है, यानी सभी सजीव लोगों का ये एक प्राकृतिक गुण है। As ripe fruits are early in danger of falling, as ripe fruits, जिस प्रकार पके हुए फल आर अर्ली इन डेंजर, उनको खतरा होता है ऑफ फॉलिंग, गिरने का। जिस प्रकार पके हुए फल को गिरने का खतरा होता है, सो मॉर्टल्स, उसी प्रकार नश्वर लोगों का when born, पैदा होने के बाद are always in danger of death, पैदा होने के बाद या जन्म लेने के बाद मृत्यु का खतरा रहता है। उसी प्रकार नश्वर, नश्वर लोगों के या फिर इंसानों के जन्म लेने के बाद उनको मृत्यु का खतरा रहता है। एज ऑल अर्थिन वेसल्स, जिस प्रकार से एज ऑल, जिस प्रकार से सभी अर्थिन बर्तन के वेसल्स बने, मतलब मिट्टी के बने बर्तन, ठीक है, अर्थ मतलब मिट्टी, तो अर्थिन वेसल्स, वेसल मतलब बर्तन, तो जिस प्रकार मिट्टी के बने बर्तन मेड बाय द पॉटर, कुम्हार के द्वारा बनाए जाते हैं, जिस प्रकार मिट्टी के बर्तन कुम्हार के द्वारा बनाए जाते हैं, एंड इन बीन ब्रोकन, और अंत में टूट जाते हैं। So is the life of mortals, उसी प्रकार लोगों का जीवन होता है, अर्थात अंत में लोगों को भी मर जाना है। बोथ यंग, वो बोथ मतलब दोनों, यंग मतलब युवा एंड अडल्ट और नौजवान, अडल्ट मतलब जो समझदार हो, आप बूढ़े बुजुर्गों को भी गिन सकते हैं इसमें, अडल्ट उनको कहा जाता है जो समझदार हो जाते हैं, यंग मतलब इसमें बच्चे भी आ जाते हैं, ठीक है। तो बच्चे और समझदार या फिर बच्चे और युवा या फिर नौजवान और बूढ़े, कुछ भी कह सकते हैं। बोथ दोनों, both those who are fools, वो दोनों, बोथ मतलब दोनों, दोज हु आर फूल्स जो मूर्ख हैं, एंड दोज और वो हु आर वाइज जो बुद्धिमान हैं। वो ब-, बच्चे और युवा, वो दोनों जो मूर्ख हैं और वो जो बुद्धिमान हैं, all fall into the power of death, उन सबको मृत्यु आती है। ऑल फॉल, वो सभी गिर जाते हैं इनटू द पावर, शक्ति के सामने, ऑफ डेथ, मृत्यु की, वो सभी मृत्यु के सामने, मृत्यु की शक्ति के सामने गिर जाते हैं, ठीक है। चाहे बुद्धिमान हो, चाहे होशियार हो, चाहे नौजवान हो, चाहे बूढ़ा हो, वो सभी मृत्यु की शक्ति के सामने गिर जाते हैं, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं है कि मृत्यु बूढ़े होने के बाद ही आएगी, मृत्यु तो कभी भी आ सकती है। तो वही कह रहे हैं कि भाई चाहे आप बूढ़े हो, चाहे आप नौजवान हो, चाहे आप मूर्ख हो, चाहे आप बुद्धिमान हो, आप सभी को मृत्यु की शक्ति के सामने झुकना है। All are subjected to death, और सभी लोग मृत्यु का शिकार होते हैं।
ऑफ those who, वो सभी लोग हु जिन पर ओवरकम बाय डेथ मृत्यु विजय प्राप्त कर लेती है, उन सभी पर जिन पर मृत्यु विजय प्राप्त कर लेती है, डिपार्ट फ्रॉम लाइफ, वो जीवन से अलग हो जाते हैं या फिर जीवन से चले जाते हैं। A father can not save his son, एक पिता अपने बेटे को नहीं बचा सकता। नॉर ना ही किंग्समैन्स, परिवार, रिश्तेदार, भाई बंधु, किंग्समैन मतलब सब आ जाते हैं, ठीक है। तो ना ही भाई बंधु देयर रिलेशंस, अपने रिश्तेदारों को बचा सकते हैं। ना तो पिता अपने पुत्र को बचा सकता है और ना ही रिश्तेदार या भाई बंधु अपने रिश्तेदारों को बचा सकते हैं। मार्क, ध्यान दो, while relatives are looking on, while relatives जब रिश्तेदार आर लुकिंग ऑन देख रहे होते हैं, एंड लैमेंटिंग डीपली और बुरी तरह से रो रहे होते हैं। अर्थात जब घर में किसी की मृत्यु हो जाती है तो रिश्तेदार उसे देखकर बहुत बुरी तरह से रो रहे होते हैं। वन बाय वन, एक एक करके, मॉर्टल्स सभी लोग आर कैरीड ऑफ चले जाते हैं, ठीक है, यानी एक एक करके सभी लोग मरते रहते हैं, ठीक है। ध्यान दो, जब रिश्तेदार देखते हुए यानी किसी मृत्यु को, मृत व्यक्ति को देखते हुए बुरी तरह से रो रहे होते हैं तो एक एक करके सभी लोग धीरे धीरे मर जाते हैं या फिर धीरे धीरे चले जाते हैं। लाइक एन ऑक्स, जिस प्रकार से एक ऑक्स, एक बछड़ा, दैट इज लेड, ले जाया जाता है टू द स्लटर, कसाई के पास। जिस प्रकार से एक बछड़े को कसाई के यहाँ ले जाया जाता है यानी काटने के लिए ले जाता है, आपको खुद जोड़ना होगा ये वर्ड, तो आप इसे ऐसे कहेंगे कि जिस प्रकार एक बछड़े को कसाई के पास काटने के लिए ले जाया जाता है, so the world is afflicted with death and decay. So the world, उसी प्रकार यह संसार इज एफिलिक्टेड विथ डेथ, मृत्यु एंड डिके और पतन से भरा हुआ है या फिर पीड़ित है। उसी प्रकार यह संसार मृत्यु और पतन से पीड़ित है, ठीक है, यानी सबको एक दिन मृत्यु आनी है और सबका एक दिन पतन हो जाना है, ठीक है, मतलब पतन। देयरफॉर इसलिए द वाइस, जो बुद्धिमान लोग हैं, डू नॉट ग्रीव, वो दुखी नहीं होते, वो शोक नहीं मनाते, नोइंग क्योंकि वो जानते हैं the terms of the world, इस संसार के नियमों को, क्योंकि वो संसार के नियम को जानते हैं, इसलिए बुद्धिमान लोग शोक नहीं मनाते, दुखी नहीं होते। Not from weeping nor from grieving will anyone obtain peace of mind. Not from weeping रोने से, नॉट फॉर ग्रीविंग और दुख प्रकट करने से, ना तो रोने से और ना ही दुख प्रकट प्रकट करने से विल एनीवन कोई व्यक्ति ऑब्टेन पीस ऑफ माइंड मन की शांति प्राप्त कर सकता है। अर्थात रोने और दुखी होने से कोई भी व्यक्ति मन की शांति प्राप्त नहीं कर सकता।
ऑन द कॉन्ट्रेरी, इसके बावजूद यानी इसके विपरीत, जब बहुत ज़्यादा रोएगा व्यक्ति, बहुत ज़्यादा दुख प्रकट करेगा, तो कहते हैं कि वो अपना मन का शांति तो प्राप्त नहीं कर पाएगा, लेकिन इसके विपरीत his pen, उसका दुख, उसका दर्द, उसकी तकलीफ विल बी ग्रेटर, बढ़ जाएगी। एंड his body, और उसका शरीर विल सफ़र, कष्ट भोगेगा, दुख भोगेगा, या फिर उसके शरीर को कष्ट होगा। और इसके विपरीत उसका दुख जो है वो बढ़ जाएगा और उसका शरीर कष्ट भोगेगा। He will make himself sick and pale, वह स्वयं को सिक, बीमार कर लेगा, एंड पेल, पेल मतलब पीला पड़ जाना यानी कमज़ोर कर लेगा। वो व्यक्ति स्वयं को बीमार और कमज़ोर कर लेगा, यानी बहुत ज़्यादा रोने के बाद तो वो व्यक्ति खुद को कमज़ोर और बीमार कर लेगा। At the dead are not saved by his lamentations, अर्थात कह रहे हैं जो, जो लोग मर चुके हैं, यानी उसके रोने से, यानी एट जो लोग एट द डेथ यानी जो लोग मर चुके हैं, आर नॉट सेव्ड, उन्हें बचाया नहीं जा सकेगा। बाय his लेमिनेशन मतलब उसके रोने से, उसके रोने से किसी भी मरे हुए व्यक्ति को बचाया नहीं जा सकेगा। ही वह हुशीक, देखिए ये लाइन थोड़ा सा अलग है इसलिए हम इसको थोड़ा सा शॉर्ट करके पढ़ेंगे, ठीक है। हमारा यहाँ तक हो गया काम कि उसके रोने से किसी भी मरे हुए व्यक्ति को जीवित नहीं किया जा सकेगा, अर्थात बचाया नहीं जा सकेगा, ठीक है। अब ये लाइन थोड़ा सा अलग कहते हैं, एक उपदेश है यहाँ पे, इसलिए इसको ध्यान से हम थोड़ा सा अलग करके पढ़ेंगे ताकि समझ में आ जाए। तो ही मतलब वह व्यक्ति, who seek peace should draw, यानी जो सीक पीस, जो शांति प्राप्त करना चाहता है, यानी जो व्यक्ति शांति की तलाश कर रहा है, शुड ड्रॉ, ड्रॉ मतलब खींचना, आउट मतलब बाहर, उसे बाहर खींचना होगा द एरो, तीर को। तो उस व्यक्ति को तीर को बाहर खींचना होगा ऑफ लेमेंटेशन, यानी उस व्यक्ति को शोक के, एंड कंप्लेंट शिकायत के, एंड ग्रीफ और दुख के, शोक, शिकायत और दुख के तीर को बाहर खींचना होगा, अर्थात उसे अपने अंदर से शोक, शिकायत और दुख को बाहर निकालना होगा अगर कोई व्यक्ति शांति प्राप्त करना चाहता है तो। तो अगर कोई व्यक्ति शांति प्राप्त करना चाहता है तो उसे अपने अंदर से शोक, शिकायत और दुख के तीर को बाहर खींचना होगा। He would has drawn out the arrow, और ही और वह व्यक्ति हु हैज़ ड्रॉन आउट जिसने बाहर निकाल लिया है द एरो, उस तीर को, and has become composed will obtain peace of mind. तो वह व्यक्ति जिसने उस तीर को बाहर निकाल लिया है, वह व्यक्ति जिसने उस तीर को बाहर निकाल दिया है, हैज़ बिकम कंपोज्ड, वो शांत हो जाएगा, will obtain peace of mind, और उसे मन की शांति प्राप्त होगी। अर्थात सीधी सीधी बात है यहाँ पे कि जिस व्यक्ति ने उस तीर को अपने शरीर से बाहर निकाल दिया है उसे मन की शांति मिलेगी, ठीक है। यानी इतना लंबा चौड़ा यहाँ पे खींच के ये पूरा का पूरा ऑब्टेन पीस ऑफ माइंड, इसका मतलब केवल इतना सा है कि उसे मन की शांति मिलेगी।
He who has overcome all sorrow, और ही वह हु हैज़ ओवरकम जो बाहर आ गया है या फिर जिसने जीत लिया है आल सारो सभी दुखों को, और वह व्यक्ति जिसने सभी दुखों को जीत लिया है विल बिकम फ्री, वो स्वतंत्र हो जाएगा फ्रॉम शैरो दुख से, एंड बी ब्लेस्ड और उसका जीवन ब्लेस्ड होगा, अर्थात उसका जीवन धन्य हो जाएगा। और वह व्यक्ति जिसने सभी दुखों को जीत लिया है वो दुखों से मुक्त हो जाएगा और उसका जीवन धन्य हो जाएगा। तो, तो बस यहीं पर हमारा चैप्टर समाप्त होता है। अपने मित्रों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा इस चैप्टर को, ताकि वह भी इसका लाभ ले सकें। आपके लिए इंग्लिश स्पोकन की क्लासेस भी बहुत जल्द आने वाली हैं, जो कि एक जनवरी से स्टार्ट हो रही हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं सब्सक्राइब किया है, ताकि आप अच्छी तरह से अपनी तैयारी कर सकें।